हेलो एवरीवन मैं तोहड़ा गुर्पीत सर्थ तोहड़ा सारेंदा स्वागत करदा हां क्वाल्टी एजुकेशन मुगा दे यूटुब चैनल ते आज जसी क्लास एट साइन्स चैप्टर इलेवन फोर्स एन प्रेशर यानि की बल अते दाव नूं डिसकस करांगे बल तकना जा खिचना चुकना खोलना बंद करना ठोकर मारना हिट करना साट मारना तक का देना खिचना अजीहां आधिक रियामानू अक्सर वस्तु दे जो अकार दे विच परिवर्तन होंदा है या गती विच परिवर्तन ले आदे हन दा यतन किता जान्दा है उसनों असी फोर्स करने हन ठीक है तो इंग्लिश दे विच की है कि actions like picking, opening, shutting, kicking, hitting, lifting, flicking, pushing, pulling or are often used to describe tasks each of these actions usually result in some kind of change in motion of the objective can terms be replaced by one or more terms let दिखो जी विज्ञान दे विच किसे वी वस्तु उते लगन वाड़े तक के यानि अभिकर्षन जाक चाब यानि की अभकर्षन नों बल केंदे हन जमें कि तक का असी उन्हें इन ग्जांपला पड़ेंगा है उन्हा सारा नों असी एक देविच द्वेल्प कर साथे हैं that means in science a push or a pull on an object is called a force ठीक है बच्चे जी में तुसे देख रहे हूँ इति एक आदमी एक गड़ी नों तक का लगा रहा है यानि क्यों गड़ी ते अपना बल लगा रहा है बल अपलाई फोर्स अपलाई कर रहा है यह थे दो जाने बॉक्स ते तक का लगा रहा है पर फिर असल्च की होएगा असल्च जेड़ा फोर्स इन ते लगएगा ओ होएगा इनना दोना दे फोर्स दा जोड यानि की एक ही दिशा विच लाइब बल जोड जान देगा दोना ने एक को तरफ फोर्स लगाया दोना तर जोड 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 गया बट वोही अगर दोनों जाने फोर्स अलाग लाग दिशा विच लगाऊँ ठीक है दिक्वर तो उसी देख सब्सक्राइब की एक जाना लेफ साइड वालन फोर्स लगा रहा है खबब पासे नों दूजा सज्जे पासे नों फोर्स लगा रहा है यानि की दोनों उल्ट दिशा विच फोर्स लगा रहे हैं की बॉक्स अपनी जगा तो मूँग करेगा अगर म यानि की जिनना एक बंदा लेफ्ट साइड ते फोर्स लगा रहा है ते जिनना दूसरा बंदा राइट साइड ते फोर्स लगा रहा है जो दोस ये ありना दोना दा अंतर पता करांगे जेटा साध। कोले फोर्स आएगा उही फोर्स सादे उस अब्जेक्ट ते लग रया होएगा कि आदमी बैल नो अपने वर खेच रहा है ते बैल आदमी नो दूसरे वर खेच रहा है कि ये दा आरथ है कि किसे वस्तू उते उल्ट दिशा विच लगण वाले बल बराबर हों ता उसके इशा हुंदा है, so in journal more than one force may be acting on object, however the effect of an object is due to the net force acting on it, ठीक है, यानि कि आम तो अर्तियसी एक ऐसा दियां कि एक वस्तूती एक दो या उस तो भी ज्यादा force लाग सकते हैं, ठीक है, ति जड़ा उनना ती total force होएगा ना, उनना दा net result होएगा, यानि कि अगर ता एक को दिशा छोणगे ता जोड़ होएगा, अगर उल्ट दिशा दे विच होणगे ता उनना दा अंतर होएगा, यानि कि एक वस्तूती एक ज्यादा forces अपलाई किते जा सकते हैं, हुन असी इनना दे questions नो करांगे, questions दे नालना लसी एस chapter नो खत्म करांगे, ठीक है, questions दे नालना लसी न उदारन देओ, give two examples of each situations in which you push or pull to change the state of motion of objects, स्थिती ए उदारना जिनना विच वस्तूती गती दिया वस्तानों बदलना लई तक दे हां जां खिच दे हो, पहला खिचना, दराज खोलना लई असी उस नो खिचना पवेगा, एक रिया गती दिया वस्तानों बदल दी है, खू विच्चो पानी कड़न लई रसी खिची जान दी है, एक रिया बाल्टी दी गती वस्तानों बदल दी है, तो पहली example की इसी खिचना दी, कि दराज नो खोलना लई इसनों खिचना पवेगा, एक रिया गती वस्तानों बदल दी है, दूजा खू विच्चो पानी तक क्या जान्दा है एक रिया गती गेंद दी गती वस्थान नो बदल दी है तुझ्जा पारी बक्सियों नो कम एक कमरे चो तुझ्जे कमरे विच बदन लई उसनों तक ना पवेगा I. wonderful bowl of citations in which you push or pull to change the state of motion of objects Pull situation in order to open a drawer we have to pull it. This action changes the state of motion of the drawer. B To draw water from the well the rope is pulled. this action changes the state of motion of the bucket so we have discussed two examples of full situations push situation a football is pushed by the foot of a player this action change the state of motion of the ball in order to change the place of heavy box from one room to another we have to push it this action change the motion of the box so here we have discuss to push situation so we total discuss to push situations and to pull situations which is your answer so next question is a jeehan doh udhar na dev jinnah vich liaye balh dohara vashtu di akriti vich pariwarthan aa da hai hai assi yinhaan doh example di nga han jind eh vich se force सप्लाइ कर रहे हैं ते वस इडी बॉडी है उन्दी शेप देवेचे चेंज होंदा है हत्ता दे विचकार मिट्टी नुद बाउन नाल ए दी शद शकल बदल जा सकती है प्लास्टिक दी बोतल नुद रिचोड़न नाल इस दी शकल बदली जा सकती है अगर तुसी मिट्टी ना थे डजबा ओगे या प्लास्टिक दी बोतल ना थे डपाओगे ता उन्दी शकल बदल जान्दी है जानिक उन्-धी शेप चेंज हो जान्दी है English देवेच By pressing the clay between the hands, it deforms, second, the shape of plastic bottle change by squeezing it So simply, असी इना दी शेप बदल सकदे हैं, इना नू हत्था दे विच दिबाउन दे ना So next है, साड़े कोले खाली थाम, पैली था खाली थाम की है खूब इचो पानी कडनली रसी नू डैश पेंदा है To draw water from a well, we have to dash the rope Second है, एक चार्जित वस्तू, दूजी अन्चार्जित वस्तू डैश कर दी है तो एक चार्जित वस्तू, दूजी चार्जित वस्तू नों हमेशा की करेगी, अकरशित करेगी ठीक है बच्चे, की करेगी, अकरशित करेगी A charged body attracts an uncharged body साड़े को ले खाली थाम कित्थे सिगी कि a charged body dash an uncharged body towards it That means a charged body attracts Answer is attracts To move a loaded trolley, we have to dash it असी एक loaded trolley नो move करना से की करांगे या खिचांगे या फिर तक कादमांगे That means pull or push, इन्दा answer की आएगा, pull or push We have to pull or push it The north pole of a magnet repels the north pole of another magnet एक north, एक magnet दा north pole, दूझे magnet दे north pole नो की करेगा Repel करेगा ठीक है बच्चों इन्दे ना साध्यां खाल ली था, मैं complete हुंद गाहन उन असी अगले question वाल वाद दे हां सो चोथा question बच्चे बहुत इजी है, मैं तो आड़ेते शाड़ दा हां उन असी वाद दे हां पंजमे question वाल इन्दे विच असी वस्तो ते लगन वाले बाल दे कारक अते उना ते लाग रहा बल नो पिछानना है, दसना है कि केड़ा बल उना ते लाग रहा है तो साड़ेको ले पहला question की सिगा रासकड़न दे ले निम्बू दे टुकड़ान उंगला नाल दबोना ठीक है, अगर असी रासकड़न दे ले निम्बू टुकड़ान उंगलान दबोने हां तो केड़ा बल लगोने हां squeezing a piece of lemon between the fingers to extract its juice बच्चों तुसी हमेशा याद रखना है जोदो भी साड़े body the contact हुंदा है किसे चीज नाल तासी हमेशा केड़ा बल लगोने हां पेशी बल लगोने हां तो या फिर मास पेशी असी निचोड़ के निम्बू दा रसकड़न दे ले मास पेशी बल लगोने हां नतीजे वजो निम्बू दा रूब बदल जानदा है तो जोदो भी असी अपनी body the contact यानि कि शरीर दी वर्तों करांगे किसे काम दे लई तासी केड़ा बल लगावांगे पेशी बल भी मेक अ मस्कुलर force to extract the juice of the lemon by squeezing it as a result the shape of the lemon gets changed तो असी केड़ा force अप्लाई कर रहे हां मस्कुलर force अप्लाई कर रहे हां तो सादा next है B part इंदा ही B part की है तो similarly तुसी इंदे B, C part भी कर लेने हां D part भी असी वादे हां छे में कॉश्टन वाल एक खत्यार नौन समें लोहार लोहे दे गरम तुकडे नौन थोड़े नाल कुटदा है कुटन दे कारन लगण वाला बल लोहे दे तुकडे नौन किस तरा प्रभावित कर दा है तो इंदा है इंग्लिश देवेच कॉश्चन है A blacksmith hammers a hot piece of iron while making a tool How does the force due to hammering affect the piece of iron Answer A blacksmith uses his muscular force while hammering a hot piece of iron The muscular force changes the shape of the iron so that it can be given the desired shape यानि कि पाव कि एक लोहार गरम लोहे दे टुकडे नौन थोड़े नाल मार दे हुए अपनी मासपेशी दी शक्ती दी वर्तो करदा है मासपेशी शक्ती दी लोहे दी शकल नौन बदल दिन दी है ते इस नौन लोड़ान दी शकल देती जा सकते जिवे कि मेर अस्या साधा बोड़ी दा कॉन्टक्ट हया तकेडी वोह सशी वर्ती मासपेशी शक्ती ठेके बच्यों Next question Question number 7 एक फुलाय हुए गुबारे नू बनावटी कपडे वे दे टुकडे नाल रगड के एक दिवार उते दबाया गया इवेख्या गया कि गुबारा दिवार दे नाल चिंबर जानदा है अते दिवार अते गुबारे दे विच अकर्शन दे ले जिम्मेवार बालदा नाद सो क्यासी एक कपड़े एक टुकड़े नू रबड ना चंगी तरह रगड़या ते दिवार देना गुबारें जोदर आया तो गुबारा दिवार ना चिंबर गया अखिर की रीजन हो सकदा है हिंदे पिछे वो सी डिसकस करांगे An inflated balloon was pressed against a wall after it has been rubbed with a piece of a synthetic cloth It is found that the balloon sticks out to the wall what forces might be responsible for the attraction between the balloon and the wall इन्दा अंसर है जोदो एक फुलाया होया गुबारा synthetic कपड़े दे टुकड़े ना रगड़ा जान्दा है ता एक चार्ज हो जान्दा है एक चार्ज लाश एक अर लाचार रहित शरीर नू अकर्शित कर दी है जोदो एक चार्ज किता बैलून कांद दे विरोद दबाया जान्दा है ताहे कांद नाल चिपक जान्दा है इस तरह लेक्ट्रो स्टेटिक शक्ती चार्ज किते बैलून अते कांद दे विचकार काम कर दी है तो केड़ी शक्ती काम कर रही है? Electrostatic शक्ति चार्ज किते बैलूना तेकांद देविचकार काम कर रही है English देविचांसर की हैंदा When an inflated balloon rubbed with a piece of synthetic cloth, it becomes charged. A charged body attracts an uncharged body when this balloon is pressed against a wall. It sticks to the wall, thus the electrostatic force attacks between the balloon and the wall. KD force attract कर रही है, electrostatic force So KD force वर्थ कर रही से बच्चे वारी वारी में तुन दास रहा है KD force and electrostatic force जड़ी के एक charged body दे, uncharged body दे विचाले काम कर दी है So next, eighth question तुसी अपने हाथ विच पानी नाल परी एक प्लास्टिक दी बाल्टी नो लटकाया होया है बाल्टी उत्ते लगन वाले दो बला दे नादसो सलाव मिश्वरा करो की बाल्टी उत्ते लगन वाले बला द्वारा इस दी गती दी अवस्ता विच परिवर्तन क्यों नहीं होंदा ठीक है बच्चे वो तो पहला तुसी दो force एक्शन डिसकस करांगे फिर उन दी असी उनादर result एक्श डिसकस करांगे पानी दी बाल्टी नू तरती दे उपर रखन लई असी अपनी मास पेशी दी शक्ती दी वर्तो कर दे हैं एह मास पेशी शक्ती गंपीड़दा दी शक्ती दे वृदकम कर दी है जो बाल्टी नू जमीन वाल खिच दी है दो ताकता एक सारता विच बराबर हन पर दिशा विच उल्ठान इसली बाल्टी दे शक्त बाल्टी शोद पांट जीरो शक्ती है इसली गती दे वस्ता विच कोई बदला नहीं आंदा असे पड़े असी स्टार्टिंग दे विच कि अगर दो फॉर्सिस एक दो जेदे उपजिट्स काम कर रही हों एक दो जेदे उल्ठान इशा विच काम कर दिया हों ते उना दे जेडा मैग्डिट्यूड यानि की बला जो बाल है जो संख्या दे विच बाल ब्राबर होए ते उल्ट दिशा विच काम कर दे हों तो ते कुल बल किना लगदा है जीरू उही इत्य हो रहा है कुल बल जीरू लग रहा है इसकार क्यों दिक गती दिवस्ता दे विच बदला नहीं होंदा सो बच्चे उमीद कर दे हां तो अनों समझा चुक्या होगा सारे कुश्टन जरूरी हन सारे पढ़ने हन जो रह गए हन तुसी आप करने हन आल दे वेरी बेस्ट वीडियो नों लाइक कर दो शेर कर दो चैनल नों सब्सक्राइब